Hello everyone, welcome back to my channel. तो Current Exam Cracker, तो आज का जो हमारा सेशन होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है। वो क्या है? Upcoming sports events. इस टॉपिक से क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाने वाला से है, ठीक है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आता है। तो जैसे कि देखो यहाँ पे ये टॉपिक जो कर रहे हैं हम क्या, ये current affairs का टॉपिक वाइज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि जो अवार्ड्स एंड ऑनर्स किए, उनके बाद पीएम एंड प्रेसिडेंट किए, तो आज का होगा अपकमिंग स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट होगा, अपकमिंग जितना भी एग्जाम आ रहा है ना, ये सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये सेशन, ठीक है। जिन्होंने भी ये सब्सक्राइब नहीं करे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अपकमिंग जो जो वीडियो लाएंगे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो फर्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आज का upcoming sports event से, ओके। जितने सारा क्वेश्चन देंगे सभी क्वेश्चन एग्जाम रिलेटेड है, एंड ये पर जो जो है पूरा डिटेल्स देखेंगे यहाँ पे, ओके, हर एक गेम्स को। तो चलो फर्स्ट गेम क्या भैया यहाँ पे फर्स्ट हो जाएगा, क्वेश्चन में दिया गया है the twenty third Commonwealth Games 2026 will be hosted by which country. कौन से कंट्री होस्ट करने चला है 2026 का? तो ये होस्ट करने चला है यहाँ पे कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा ग्लासगो स्कॉटलैंड, ओके। ये कहां पे होने वाला था? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कॉमनवेल्थ जो गेम्स 2026 होने वाला कहां पे था? वो विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया पे होने वाला था, पर वहां पे कैंसिल हो गया, वहां पे पुल्ड आउट होके कहां पे चला आया? ये ग्लासगो स्कॉटलैंड पे होगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा, ये क्वेश्चन 200% एग्जाम में पूछेगा, ओके। चलो now important point क्या होगा इनके बारे में देखो। ट्वेंटी सेकेंड जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 हुआ था कहां पे हुआ था? बर्मिंघम इंग्लैंड पे हुआ था। ट्वेंटी फर्स्ट का 2018 में जब हुआ था वो गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया पे हुआ था। एंड फर्स्ट एडिशन जो हुआ था 1930 में कहां पे हुआ था? हैमिल्टन कनाडा पे हुआ था। ये स्टैटिक जीके में पूछा जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 बोला गया which country will be hosted the fourth Asian Games Asian Youth Games 2025। तो कौन से कंट्री होगा? तो यहाँ पे हो जाएगा उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान के कौन से जगह पे हो जाएगा? ताशकंद पे, ठीक है। ताशकंद, ताशकंद क्या है? उज्बेकिस्तान का कैपिटल है, यानी वहां पे ही होने चला है। Now fifth edition का जो होने वाला है एशियन यूथ गेम्स 2029, ये भी अभी घोषित हो गया। कहां पे होगा? फेनोफेन, जो कंबोडिया का क्या है, ये कंबोडिया का कैपिटल, इसको याद रखना, एग्जाम में पूछता है ये, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 बोला गया है यहाँ पे देखो, the thirty fourth summer Olympics 2028 will be hosted by which country. कौन से कंट्री होस्ट करने चला है? तो ये हो जाएगा लॉस एंजलिस यूएस होस्ट करने चला है 2020 एडिशन का, ओके। चलो Now thirty third जो हुआ था 2024 में, जो इसी ईयर में हुआ है, कहाँ पे हुआ है? पेरिस फ्रांस पे हुआ है, ठीक है। इनके रिगार्डिंग क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। एंड थर्टी फिफ्थ जो होने वाला है समर ओलंपिक्स 2032 कहाँ पे होगा? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया पे होगा। एंड थर्टी सेकेंड का जो हुआ था 2020 में, तो कहाँ पे हुआ था? टोक्यो जापान पे हुआ था। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 बोला गया था twentieth Asian Games 2026 will be hosted by which country? Asian Games जो ट्वेंटीथ एडिशन का 2026 में होगा वो कहाँ पे होगा? वो हो जाएगा एची नगोया जापान पे होगा। तो जापान होस्ट करने चला है 2026 का Asian Games. Okay, now important points others जो जो हुआ था क्या, एटीन का जो हुआ था एशियन गेम्स 2018 में, वो कहाँ पे हुआ था? जकार्ता इंडोनेशिया पे हुआ था। नाइनटीन्थ का कहाँ पे हुआ था? 2022 कहाँ पे हुआ था? हांगझू चाइना पे हुआ, जो रिसेंटली हुआ था हमारा। ट्वेंटी फर्स्ट जो एशियन गेम्स 2030 हुआ था वो कहाँ पे होगा? तो ये हो जाएगा दोहा कतर पे। एंड ट्वेंटी सेकेंड एडिशन 2034 का जो होगा वो होगा रियाद सऊदी अरबिया पे। तो सभी इतने तक घोषित हो गया है। ओके, तो सभी इंपॉर्टेंट होगा, पूछा जा सकता है कोई भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 बोला गया the 10th FIFA women's world cup 2027 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट करने चला है? तो ये होस्ट करने चला है Brazil. Okay okay now ninth edition का जो होगा, नाइन्थ एडिशन का होगा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 हुआ था, वो कहां पे हुआ था? ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड पे हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 बोला गया है which country will be hosted the ICC men's T twenty world cup 2026? कौन होस्ट करने चला है? यहाँ पे दोनों कंट्री जो जॉइंटली होस्ट करने चला है वो होगा इंडिया एंड अदर वन होगा श्रीलंका। ठीक है, यहाँ पे दोनों कंट्रीज एक साथ होस्ट करेगा ICC men's T twenty world cup 2026। Now important points देखो, ICC men's T twenty world cup 2022 कहां पे हुआ था? ऑस्ट्रेलिया पे हुआ था। ICC men's T twenty world cup 2024 जो हाल ही में हुआ जिसमें इंडिया जीते वो कहां पे हुआ था? USA and West Indies joint venture थे। ना हो जाएगा ICC men's T twenty world cup 2028 कहां पे होगा? ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड पे। And ICC men's T twenty world cup 2030 कहां पे होगा? इंग्लैंड, आयरलैंड एंड मतलब ये कहां पे होगा? यूरोपियन कंट्री में, मेनली यूके में होने चला है मेनली ये सब। ठीक है, तो ये सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होगा एंड ये जानना जरूरी है कि यहाँ पे टी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप होता है वो 2 साल के बाद ही होता है।
Next question, seven number question, which country will be hosted the 16th FIH Men's Hockey World Cup 2026? कहां पे होगा? तो ये होस्ट करने चला है दोनों कंट्रीज जॉइंटली। तो कौन से कौन से होगा? तो एक हो जाएगा नीदरलैंड्स एंड अदर वन हो जाएगा बेल्जियम। ठीक है, ये दोनों कंट्रीज जॉइंटली वेंचर होगा सिक्सटीन्थ एफ आई एच जो हॉकी वर्ल्ड कप मेंस का। ओके, नाउ फिफ्टींथ का कहाँ पे हुआ था? 2023 में हमारे इंडिया में हुआ था, भुवनेश्वर एंड राउरकेला पे जो हुआ था वो उड़ीसा में हुआ था फिफ्टींथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 देखो क्या बोला गया, the twenty fifth winter Olympics 2026 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट करेगा 2026 का ट्वेंटी फिफ्थ विंटर ओलंपिक्स? तो ये होस्ट करने चला है इटली। ठीक है, इटली के कौन से जगह पे होगा? तो ये हो जाएगा मिलान पे। ठीक है, इटली के मिलान एंड कॉर्टिना पे होगा। ठीक है, मिलान कॉर्टिना पे ये होने चला है। नाउ 26 का जो 2023 में होने चला है वो कहां पे होगा? फ्रेंच आल्प्स फ्रांस पे होगा। ट्वेंटी सेवेंथ एडिशन जो होगा और विंटर ओलंपिक्स 2034 जो कहां पे होगा? Salt Lake City United State US में होगा। एंड ट्वेंटी फोर्थ का जो 2022 में हुआ था वो कहां पे हुआ था? बीजिंग चाइना पे हुआ था। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट होगा। चलो next question, question number 9, the men's rugby world cup 2027 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट करने चला है? 2027 का होस्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया। ओके, चलो नेक्स्ट जो होगा मेंस जो रग्बी वर्ल्ड कप 23 हुआ था तो वह कहां पे हुआ था? वो होता फ्रांस पे। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 बोला गया, which country will be plan to host the men's FIFA world cup 2020 30 का? 2030 का जो प्लान किया है मेंस फीफा वर्ल्ड कप वो कहां पे होगा? वो तीनों कंट्रीज एक साथ ज्वाइंट वेंचर होगा। तो कौन से कौन से वो कंट्रीज है? First one Spain, Portugal and Morocco, ये तीनों कंट्रीज एक साथ होस्ट करने चला है मेंस फीफा वर्ल्ड कप 2020 30 का। नाउ फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहां पे हुआ था? तो ये कतर पे हुआ था। फीफा वर्ल्ड कप 2026 कहां पे होगा? ये होगा कनाडा, मैक्सिको एंड यूएस में होने चला है। एंड फीफा वर्ल्ड कप 2034 कहां पे होगा? ये सऊदी अरबिया पे होगा। कोई भी क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 पे देख लेते हैं। The BWA world badminton championship 2025 will be hosted by which country? तो 25 का जो BWA world badminton championship कौन सी जगह पे होगा? तो ये हो जाएगा पेरिस फ्रांस पे। ओके, पेरिस फ्रांस पे होगा। एंड BWF World Badminton Championship 2022 कहाँ पे हुआ था? टोक्यो जापान पे हुआ था। BWF World Badminton Championship 2023 कहाँ पे हुआ था? कोपेनहेगन जो डेनमार्क का कैपिटल है। And BWF World Badminton Championship 2026 कहाँ पे होने वाला है? ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे? हमारे इंडिया पे होने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 बोला गया था fourteenth ICC men's cricket world cup 2027 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट करने चला है फोर्टीन्थ एडिशन का 2027 का जो वर्ल्ड कप है? तो ये होस्ट करेगा तीनों कंट्रीज एक साथ। मेनली ये होने वाला है अफ्रीकन कंट्रीज पे। कौन से कौन से? First one is South Africa, Zimbabwe and Namibia jointly host करेगा। ओके, चलो नाउ ट्वेल्थ एडिशन जो हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? 2019 पे इंग्लैंड एंड वेल्स पे हुआ था। थर्टीन जो एडिशन हुआ था 23 में वो इंडिया पे हुआ था, जो इंडिया ने हार गया था हम लोग। एंड फिफ्टींथ एडिशन जो होने वाला है 2031 में वो कहाँ पे होगा? India and Bangladesh joint venture होगा, अभी तक जो घोषित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन 13 नंबर बोलो, देखो क्वेश्चन देखा गया the 38 national games 2024 will be organised by which state, और कौन से स्टेट में होने चला ये? तो 38 जो एडिशन होगा नेशनल गेम्स 24 का वो हो जाएगा इस साल होगा वो, ठीक है, तो उत्तराखंड पे होगा। पूछा जा सकता है 37 नेशनल गेम्स 23 कहाँ पे हुआ था? गोवा पे हुआ था। एंड 37 जो 36 का हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? वो गुजरात पे हुआ था। चलो next question 14 number, the winter youth Olympic games 2024 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट किया करने चला है 2024 का विंटर यूथ ओलंपिक गेम्स? तो ये हो जाएगा गैंगोन, जो साउथ कोरिया का हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर बोला गया which country will be hosted the world athletic championship 2025? तो कौन से कंट्री होस्ट करने चला है? तो ये होस्ट करने चला है Tokyo Japan. Okay, now world athletic championship 2023 का कहां पे हुआ था? बुदापेस्ट हंगरी पे हुआ था। एंड 2027 का जो होने चला है वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप वो बीजिंग चाइना होस्ट करने चला है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 देखो क्या बोला गया है, the ICC women's T twenty women's cricket world cup 2025 will be hosted by, तो आईसीसी का जो वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा 25 का वो कहां पे होगा? हमारे इंडिया ही होस्ट करने वाला है इसको। ओके, एंड जो ICC women's cricket world cup 2022 का हुआ था वो कहां पे हुआ था? न्यूजीलैंड पे हुआ था।
चलो 17 नंबर क्वेश्चन बोला गया the which country will be hosted the FIH women's hockey world cup 2026। कौन होस्ट करेगा इसको? तो इसको होस्ट करेगा दोनों कंट्रीज नीदरलैंड्स एंड बेल्जियम, दोनों ही एक साथ। जो मेंस का किया था वोमेन्स का भी सेम ही जगह पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 देखो, the BWF World Junior Championship 2025 will be organised in which place? कौन से प्लेस पे होगा? तो BWF World Junior Championship 2025 ये गुवाहाटी आसाम पे होगा। ओके, कहां पे होगा? आसाम पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 बोला गया था ICC women's T twenty world cup 2026 will be hosted by which country? कौन से कंट्री 2026 का होस्ट करेगा ICC women's T twenty world cup का? तो ये होस्ट करेगा इंग्लैंड। ओके, इंग्लैंड होस्ट करेगा इसको। Now ICC women's T twenty world cup 2024 इसी ईयर में कहां पे हुआ था? यूएई में हुआ था। कौन से टीम ने जीता था? जीता था न्यूजीलैंड ने। ओके, न्यूजीलैंड जीता था। And ICC women's T twenty world cup 2023 कहां पे होगा? तो हुआ था ये साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 बोला गया था forty six FIDE chess Olympiad 2026 will be hosted by which country? कौन से कंट्री होस्ट करेगा ये 26 का? तो ये होस्ट करेगा ताशकंद, उज्बेकिस्तान। ताशकंद क्या है? उज्बेकिस्तान का कैपिटल है। यहाँ पे ही 46 फाइड जो चेस ओलंपियाड 2026 होस्ट होने चला है। Now इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, 47 का जो होने वाला है फाइड चेस ओलंपियाड 2028 वो कहाँ पे होगा? अबू धाबी यूएई में होगा। ट्वेंटी, आ, फोर्टी फिफ्थ जो हुआ था 2024 में इस साल वो कहाँ पे हुआ था? बुदापेस्ट हंगरी में हुआ था। एंड फोर्टी फोर्थ एडिशन जो हुआ था 2022 में वो चेन्नई इंडिया पे हुआ था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 बोला गया था summer youth Olympics 2026 will be hosted by which country? कौन से कंट्री समर यूथ ओलंपिक्स 2026 होस्ट करने चला है? ये हो जाएगा दकर सेनेगल। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि ये सभी को नहीं आएगा तो ये क्वेश्चन एक थोड़ा ट्रिकी हो जाएगा, तो ये ट्रिकी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ये सबके ख्याल में नहीं आ गए क्वेश्चन। तो समर यूथ ओलंपिक्स 2026 जो होगा डकार सेनेगल पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 देखो, the first ever kho kho world cup 2025 will be hosted by which country? कौन से कंट्री, कंट्री होस्ट करने चला है? हमारे इंडिया होस्ट करने चला है 2025 का, तो इंपॉर्टेंट होगा ये।
ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने चला है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन 2023 का देखो, the 18th Summer Paralympics 2028 will be hosted by which country? ये जो जगह पे ओलंपिक हुआ था वहीं पे पैरालंपिक होता है, तो लॉस एंजलिस यूएस में ही होगा। ओके, एंड सेवनटीन्थ एडिशन जो होगा, जो कहाँ पे 2024 में हुआ है, ये पेरिस फ्रांस पे हुआ है। नाइनटीन्थ एडिशन 32 कहाँ पे होगा, Brisbane Australia. And sixteenth edition जो हुआ था 2020 में, तो वो कहाँ पे हुआ था, वो टोक्यो जापान पे हुआ था। जो जहां पर, जहां पर ओलंपिक्स होता है वहीं पे समर ओलंपिक्स होता है, वहीं पे होता है समर पैरालंपिक्स। जहां पे वो विंटर ओलंपिक्स होता है वहीं पे होता है विंटर पैरालंपिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the 14th Winter Paralympics 2026 will be hosted by which country? तो ये कहाँ पे होगा, ये इटली पे होगा, ठीक है। इटली के कौन से जगह पे, तो हो जाएगा मिलान एंड कॉर्टिना पे, कॉर्टिना पे हुआ था। नाउ फिफ्टींथ एडिशन का जो हुआ था विंटर ओलंपिक्स 2030 होगा, वो कहाँ पे होगा, फ्रेंच आल्प्स फ्रांस पे होगा। सिक्सटींथ एडिशन कहाँ पे होगा, 34 का सॉल्ट लेक सिटी वेस्ट में होगा। एंड थर्टींथ एडिशन 2022 कहाँ पे होगा, बीजिंग चाइना पे होगा, ठीक है। ये सभी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो यहीं पर जितने देखो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा। upcoming sports event से जितना भी क्वेश्चन दिए इस सेशन को सभी को जरूर देखना, हर एक क्वेश्चन को देखना है, उनके पॉइंट को जरूर नोट करके रखना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये इंपॉर्टेंट होगा। अपकमिंग सीजीएल TIER-2 आ रहा है, ठीक है, मेंस का जो एग्जाम आ रहा है, आरआरबी का जितना, रेलवे का जितना एग्जाम आ रहा है उसमें इससे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। एंड हर एक एग्जाम में भी बनता है। टीसीएस का फेवरेट टॉपिक है एंड इससे टीसीएस क्वेश्चन देता है। तो टीसीएस का जितना भी क्वेश्चन एग्जाम होगा, जैसे कि रेलवेज का हो, एसएससी का हो, सभी के लिए इसको देख के जाना। तो।